Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Prometheus Bound. ये एक ट्रेजिक प्ले है या इसे हम ट्रेजेडी भी कहेंगे। इस प्ले को लिखा है Aeschylus ने, जिनको हम फादर ऑफ ट्रेजेडी कहते हैं। Aeschylus ने इस प्ले को 479 बीसी के राउंड अबाउट कंपोज किया। ये ट्रेजेडी प्रोमेथियस की मिथ के बारे में है। वो मिथ क्या है उसको हम पढ़ते हैं और उसके बाद हम इसका Analysis करेंगे। तो चलें स्टोरी पढ़ते हैं हम पहले। Prometheus Bound, ये कहानी है टाइटन्स और ओलंपियंस की। ग्रीक गॉड्स ओलंपियंस टाइटन्स के साथ जंग लड़ते हैं। टाइटन्स का सरदार है क्रोनस और ओलंपियंस का सरदार है ज़ीयस। प्रोमेथियस एक टाइटन है। प्रोमेथियस का नाम का मतलब है फोरसाइट यानी दूरंदेशी। प्रोमेथियस को अपनी माँ थेम्स की तरफ से फ्यूचर में देखने की पावर मिली होती है। इस पावर की वजह से प्रोमेथियस को पता है कि ओलंपियंस के साथ जंग चालाकी से जीती जा सकती है। वो अपने सरदार क्रोनस को जंग जीतने का तरीका बताता है, लेकिन क्रोनस उसकी कोई बात नहीं मानता क्योंकि उसे अपनी पावर पर बहुत घमंड होता है। जिसके बाद प्रोमेथियस अपने भाई एपिमेथियस के साथ ग्रीक गॉड्स यानी ओलंपियंस के साथ जाकर मिल जाता है और उनके साथ मिलकर टाइटन्स के खिलाफ जंग लड़ता है। ओलंपियंस जंग जीत जाते हैं और वो टाइटन्स को टार्टरस नामी दोज़ख में फेंक देते हैं। ग्रीक गॉड्स ओलंपियंस के सरदार ज़ीयस को प्रोमेथियस और उसका भाई उन दोनों का काम बहुत पसंद आता है और वो उन्हें इंसानों को बनाने की जिम्मेदारी दे देता है। एपिमेथियस का काम है ग्रीक गॉड्स के इनामात को लोगों में तकसीम करना, जैसा कि उड़ने की सलाहियत, तैरने की, दौड़ने की सलाहियत, उसके अलावा नरम बाल, ये सब कुछ। और प्रोमेथियस का काम था मिट्टी से इंसान को बनाना। वो इंसान जिसका काम ज़ीयस के मुताबिक माउंट ओलंपस के खुदाओं की पूजा करना होगा और हर चीज़ के लिए उन पर डिपेंड करना होगा। लेकिन प्रोमेथियस इंसानों को एक ख़ास मकसद से बनाता है। उसका मकसद होता है कि इंसान दुनिया में रहें और इसमें हुकूमत करें। इसलिए वो इंसान को हर तरह की स्किल सिखाता है, आर्ट की स्किल, साइंस की और बहुत सारी स्किल्स। एक दफ़ा प्रोमेथियस ज़ीयस के साथ एक ट्रिक खेलता है। वो एक बुल को ज़िबा करता है और उसको दो हिस्सों में तकसीम करता है। एक हिस्से में गोश्त रखकर ऊपर चर्बी रख देता है और दूसरे हिस्से में हड्डियां रखकर ऊपर गोश्त रख देता है। वो ज़ीयस को एक हिस्सा चुनने का कहता है। ज़ीयस दिखने में बेहतरीन यानी गोश्त वाले हिस्से को चुन लेता है।
जब वो गोश्त के नीचे हड्डियां देखता है तो उसे बहुत गुस्सा आता है, जिसकी सज़ा के तौर पर वो इंसानों से आग छीन लेता है। प्रोमेथियस जब ये देखता है तो उसे बहुत बुरा लगता है कि इंसानों से आग छीन गई उसकी वजह से, और वो माउंट ओलंपस के ऊपर आग चुराने के लिए पहुंच जाता है, जहां हेफेस्टस और एथेना आग की हिफाजत में लगे होते हैं। प्रोमेथियस उनकी मौजूदगी में चोरी उनसे एक पंख में आग लेकर लोगों के पास पहुंच जाता है। लोग उस आग का इस्तेमाल करके हर चीज़ पर बर्तरी हासिल कर लेते हैं और उनकी सिविलाइजेशन भी बढ़ने लग जाती है। ज़ियस जब यह सब कुछ देखता है तो उसे और गुस्सा आ जाता है और वो सज़ा के तौर पर प्रोमेथियस को उम्र भर के लिए एक चट्टान के साथ बांधने का हुक्म दे देता है और वो हुक्म देता है कि एक उकाब को उस पर छोड़ दिया जाए जो दिन के टाइम उसके जिगर को खाएगा। उसके बाद प्रोमेथियस का जिगर रात को दोबारा बनेगा, जिसे उकाब अगले दिन फिर से खा जाएगा और इसी तरह से ये सिलसिला चलता रहेगा। अब क्रेटोस, हेफेस्टस और बिया प्रोमेथियस को सिथियन माउंटेन पर लेकर आते हैं और उसे वहां बांध देते हैं। प्रोमेथियस को बहुत बुरा लगता है कि उसे इंसानों को बेहतर ज़िंदगी देने की सज़ा मिली है। कोरस यानी ओकिनीज की बेटियां, गॉड ऑफ ओशंस की बेटियां प्रोमेथियस से पूछती हैं कि उसकी सफरिंग की वजह क्या है, जिस पर प्रोमेथियस उनको पूरी कहानी सुनाता है। उसके बाद गॉड ऑफ ओशंस प्रोमेथियस के पास आते हैं और उससे कहते हैं कि वो उसके लिए ज़ियस से बात करेंगे, लेकिन प्रोमेथियस उन्हें रोक देता है क्योंकि उसे लगता है कि ज़ियस गॉड ऑफ ओशंस को सज़ा देगा। उसके बाद प्रोमेथियस कोरस को बताता है कि उसने इंसान को हर एक स्किल सिखाई है और एक दिन वो यहाँ से ज़रूर आज़ाद होगा, ज़ियस खुद आकर उसे आज़ाद करेगा। प्रोमेथियस कोरस से बात कर रहा होता है कि उस दौरान आयु आती है। आयु एक गाय है, लेकिन गाय बनने से पहले वो एक खूबसूरत लड़की होती है। वो एनाकस की बेटी है। ज़ियस उसकी खूबसूरती से बहुत मुतासिर होता है, जिसकी वजह से ज़ियस की बीवी हीरा उसे एक गाय बना देती है और उसके फादर भी उसे घर से निकाल देते हैं। तब से वो इधर-उधर भटकती रहती है। आयो प्रोमेथियस से पूछती है कि कब तक वो इस तरह गाय की शक्ल में रहेगी, जिस पर प्रोमेथियस कहता है कि तुम लंबे अरसे तक ऐसे ही यूरोप में फिरती रहोगी। उसके बाद एशिया में नील रिवर के पास तुम एक बच्चे को जन्म दोगी जिसका नाम होगा एपेफस। एपेफस तुम्हारी सफरिंग को ख़त्म करेगा और इस बच्चे का एक वारिस होगा जिसका नाम होगा हरक्यूलिस। वो वारिस प्रोमेथियस की सफरिंग को ख़त्म करेगा और हरक्यूलिस ज़ियस का बेटा होगा। आयो को प्रोमेथियस बताता है कि हरक्यूलिस ज़ियस का बेटा होगा और उसकी पावर को उससे छीनेगा।
ये सुनकर आयो आगे चली जाती है। आयो के साथ हुई सारी बातों को ज़ीयस सुन लेता है और वो अपने बेटे हर्मेस को भेजता है कि वो प्रोमेथियस से पूछे कि कैसे हरक्यूलिस उसकी पावर को ख़त्म करेगा, लेकिन प्रोमेथियस ये बताने से इनकार कर देता है, जिसके नतीजे में उसकी सफरिंग्स और बढ़ जाती हैं। और फिर वो खुदा से बात करते हुए कहता है कि उसकी इस सज़ा की क्या वजह है, उसने तो जो भी किया है अच्छा किया है, लेकिन फिर भी उसे सज़ा मिल रही है। और यहाँ पर यह प्ले ख़त्म हो जाता है, Prometheus Bound. Analysis के अंदर हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे Prometheus Bound as a tragedy. इसको हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे। Prometheus Bound is Aeschylus's sweeping tragedy of suffering and injustice. ये ऐसी ट्रेजेडी है जिसके अंदर हम सफरिंग भी देखते हैं और इनजस्टिस भी देखते हैं। Aeschylus achieves the tragic effect by placing Prometheus in a state of suspension between his own divine nature and his affinity for humankind. कि वो उसको ऐसे स्टेट में रखता है जिसमें वो खुदा भी है और इंसान भी। खुदा इस तरह से है कि वो मर नहीं सकता और इंसान इस तरह से है कि वो सफ़र कर रहा है। तो ये एक ट्रेजिक इफ़ेक्ट क्रिएट किया है एस्केलस ने। A nearly unheard of stasis in a world where the chasm between gods and men was no small one. एक ऐसा बैलेंस क्रिएट किया है खुदाओं और इंसानों की दुनिया के दरमियान। In receiving his punishment for giving men fire, Prometheus experiences the very suffering which he hoped to spare men and chained to the edge of a cliff. उसे इंसानों को आग देने पर सज़ा मिली और वो सज़ा क्या थी कि उसे हमेशा के लिए एक चट्टान के साथ बांध दिया गया। Where an eagle descends to consume his daily replenished liver. और उसके ऊपर एक उकाब को छोड़ दिया गया जो उसके जिगर को रोज़ खाएगा। Prometheus cries out against the existential anguish to which he is unjustly condemned. वो अपनी ज़हनी अजियत के ख़िलाफ़ बोलता है, चीखता चिल्लाता है। The rattle of chains and hammer strikes are the first sounds announcing Prometheus' entrance on stage. कि ट्रेजेडी की सबसे बड़ी प्रेजेंटेशन यही है कि वो किस तरह से स्टेज पे आता है कि वो चेन्स के अंदर बंधा होता है, अकम्पनीड बाय ज़ीयस मिनियंस, कि ज़ीयस के जो डिपेंडेंट्स होते हैं वो उसके पीछे होते हैं।
Might and violence and the god of fire and smithy Hephaestus. Hephaestus होता है जो गॉड है फायर का, और बाकी जो उसके डिपेंडेंट्स होते हैं वो भी उसके प्रोमेथियस के पीछे होते हैं। With smirking crudity, might and violence entreat Hephaestus to assist them. अब वो जो बनावटी मुस्कुराहट है उसके साथ कहते हैं हेफेस्टस को कि वो उनका साथ दे। ड्राइविंग द ऑब्स्टिनेट जॉ, इस ज़िद्दी मुंह वाले इंसान को, वो कौन है? Prometheus, of the adamantine wedge, कि वो इसको हमेशा के लिए बांध दें उस चट्टान के साथ। Through Prometheus chest binding him immobile to the cliff, कि वो उसकी चेस्ट के साथ, मतलब उसके सीने से उसको चट्टान के साथ बांध दें। By subverting Zeus and presenting humankind with the capacity to survive, Prometheus is punished swiftly and brutally. कि वो ज़ीयस के पावर के आगे झुकता नहीं है और इंसानों को जो सर्वाइव, मतलब सर्वाइवर के लिए आग मुहैया करता है, उसके लिए उसको सज़ा दी जाती है। And the cosmic conflict between Zeus and Prometheus along with the other cast of characters draws our attention to the manner in which we understand tragedy to function. कि किस तरह से एक कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट किया गया है ज़ीयस और प्रोमेथियस के दरमियान और बाकी कैरेक्टर्स के दरमियान, जो कि एक ट्रेजिडी को रिप्रेजेंट करते हैं, एक बेस्ट ट्रेजिडी को। Aeschylus' mastery of dramatic storytelling elicits startling reaction of pity and fear. कि जब हम प्ले को पढ़ते हैं तो हमारे अंदर हमदर्दी भी होती है प्रोमेथियस के लिए और डर भी होता है उसके लिए और इंसानों के लिए भी। And yet eludes a systematic interpretation of tragedy put forth by Aristotle in Poetics. कि अरिस्टोटल ने ट्रेजेडी को जो डिफाइन किया है उसके ऊपर भी ये पूरा उतरती है। Prometheus is the grand archetype of suffering without end and to no end. कि प्रोमेथियस एंड तक सफ़र करता है लेकिन उसकी सफरिंग की कोई एंडिंग नहीं है। Caught in suspension between his deific nature and his human sympathies because he is a god, he lives endlessly. मतलब ये कि वो खुदा भी है इसलिए वो मर नहीं सकता और इंसान भी है इसलिए उसको सफ़र करना पड़ रहा है। But because he also identifies himself with humanity, he suffers endlessly, कि उसको सफ़र करना पड़ रहा है। And seemingly without cause, कि उसकी सफरिंग के पीछे कोई कॉज, सबब भी नहीं है। For taking up man's cause, Prometheus is condemned to experience suffering as a man with the same tenuous and hesitant belief in order of the world, कि दुनिया के असूलों के मुताबिक उसको सफ़र करना पड़ेगा। But with his desperate why amplified by his very nature as an immortal god.
कि इंसानों की तरह वो सफ़र भी कर रहा है, लेकिन खुदा की तरह वो सवाल भी पूछ रहा है और झुक नहीं रहा। तो ये है ट्रेजेडी Prometheus Bound की, कि किस तरह से इंसानों को आग देने पर उसे सफ़र करना पड़ा, उसे पूरी ज़िंदगी के लिए एक चट्टान के साथ बांध दिया गया और उसे सफ़र करना पड़ा। Prometheus Bound as a tragedy के बाद हमारे पास नेक्स्ट है Prometheus Bound Themes. जो इसके अंदर थीम्स हैं वो कौन-कौन सी हैं। उसमें नंबर वन पर है पावर वर्सेस रीज़न। पावर और रीज़न की थीम है इसके अंदर। At the center of Aeschylus Prometheus Bound is the tyrannical power of Zeus. कि ज़ीयस की जो पावर है वो सेंटर है इस प्ले का, the king of Olympians. Zeus is all powerful in Prometheus Bound and has usurped his father. कि उसने अपने जो बाप है, जो क्रोनस है, उन्हीं के खिलाफ जंग लड़ी। And the other Titan gods to become king of Mount Olympus. कि अपने बाप और बाकी टाइटन्स के खिलाफ जंग लड़ी बादशाह बनने के लिए। However, it was Prometheus' reason that actually defeated the Titans. कि प्रोमीथियस क्रोनस से कहता है कि हमें किस तरह से चालाकी से जंग जीत, हम जीत सकते हैं, इसलिए चालाकी से हमें जंग लड़नी चाहिए। लेकिन क्रोनस उसकी बात नहीं मानता तो वो ओलंपियंस के साथ जाकर मिल जाता है। Which implies that it is intelligence, not brute strength, that is the more powerful force. कि हमारी जो जहानत है, जो चालाकी है, वो मेन चीज़ है, रीज़न मेन चीज़ है, ना कि power. Prometheus knows that there is no match for sound reason, not even the power of nature. कि नेचर जितनी भी पावरफुल हो, उस रीज़न हमेशा उसके ऊपर हावी रहती है, कि रीज़न हमेशा पावर से ऊपर रहती है। So when he gave humankind the gift of fire, he also gave them reason. कि किस तरह से वो आग का इस्तेमाल करके दुनिया पर हुकूमत कर सकते हैं। Prometheus taught humankind every art and skill with endless benefit, जिसके बहुत सारे फ़ायदे होंगे। Even Zeus knows that the progress of humankind made possible by Prometheus' reason is a threat to his own power. कि जो रीज़न प्रोमीथियस ने इंसानों को दी है वो उसकी पावर के ऊपर के लिए ख़तरा है। Which is why he punishes Prometheus so severely. इस वजह से वो उसको इतनी ज़्यादा सज़ा देता है। तो ये फर्स्ट थीम है power and reason. Next theme हमारे पास है सफरिंग, कंपैशन, हमदर्दी एंड होप और उम्मीद।
Prometheus, the protagonist of Aeschylus' Prometheus Bound, is made to suffer for the entirety of the play. पूरे प्ले के अंदर हम उसे सफ़र करता देखते हैं। Many others are also forced to live in misery in Aeschylus play. Aeschylus के प्ले में हम बहुत सारे और लोग भी देखते हैं जो सफ़र कर रहे होते हैं, जैसा कि टाइटन्स। टाइटन्स को ज़मीन के नीचे फेंक दिया जाता है हमेशा के लिए कि वो वहाँ पर सफ़र करें। उसके अलावा एटलस, एटलस को भी बोझ दे दिया जाता है ज़मीन का उसके कंधों पर सज़ा के तौर पर। उसके अलावा आयो, आयो को गाय बना दिया जाता है हमेशा के लिए। उसके बाद in the face of his widespread suffering, however, there is also great compassion and Prometheus is showered with the kindness and sympathy of others. कि प्रोमेथियस जब सफ़र कर रहा होता है तो उसको बहुत हमदर्दियाँ भी मिलती हैं, जैसा कि हेफेस्टस। हेफेस्टस को बुरा लग रहा होता है कि प्रोमेथियस को सज़ा के तौर पर चट्टान के साथ हमेशा के लिए बांधा जा रहा है। Then Prometheus also gave humankind blind hope. Without the hope for something better, suffering with or without the compassion of others is unbearable. कि अगर इंसान सफ़र कर रहा हो और उसके साथ सिर्फ हमदर्दियाँ हो, उम्मीद ना हो, तो फिर वो बर्दाश्त नहीं कर सकता उस सफरिंग को। इसलिए सफरिंग के साथ उम्मीद सबसे ज़्यादा होना ज़रूरी है, उसके बाद हमदर्दियाँ होती हैं। Like the hope he gifts to humankind, Prometheus survives on the hope that his suffering too will end. कि उसे भी उम्मीद होती है कि उसकी सफरिंग भी ख़त्म होगी। तो ये सेकंड थीम है Prometheus Bound में। थर्ड थीम हमारे पास है फ्रीडम एंड कंफाइनमेंट, मतलब पाबंदी। एक ही जगह पर जब इंसान को एक ही हालत में रखा जाए तो उसे कहते हैं हम confinement. As the title of Aeschylus' play suggests, the Titan Prometheus is bound to the side of a mountain by Zeus' servants. कि Zeus के जो सर्वेंट्स हैं वो Prometheus को बांध देते हैं। Even in the face of this immense suffering, however, it is Prometheus' confinement that is most torturous. कि उसको एक ही हालत में रखा जाएगा जो सबसे ज़्यादा टॉर्चरस है। For Prometheus there is no chance of escape, कि बचने का कोई चांस नहीं है। And since he is immortal, और क्योंकि वो लाफानी है, इमॉर्टल है, इसलिए उसके लिए वो ये टॉर्चर ज़्यादा बड़ा है। He can not even hope to die, वो क्योंकि खुदा है इसलिए वो मर भी नहीं सकता। Despite his confinement, Prometheus' will can not be broken, कि उसका जो जज्बा है कि वो ज़ीयस के सामने झुकता नहीं है, वो टूट नहीं सकता। And it is through his example that Aeschylus argues that psychological confinement is just as powerful as physical confinement. कि अगर इंसान के वो साइकोलॉजिकली गुलाम बना दिया जाए तो उससे बेहतर है कि फिजिकली गुलाम बन जाए इंसान।
कि अगर इंसान को उसकी सोचने समझने की सलाहियत भी किसी और के हाथ में हो तो उससे बेहतर है फ़िज़िकल कन्फाइनमेंट, कि फ़िज़िकली उसको ग़ुलाम बना लिया जाए लेकिन साइकोलॉजिकल ग़ुलामी नहीं अच्छी होती। Despite his physical confinement, Prometheus is mentally free. He won't be beholden to Zeus and his power. कि ज़ीयस जितना भी पावरफुल है वो उसको साइकोलॉजिकली अपना ग़ुलाम नहीं बना सका। फिज़िकली बना लिया लेकिन साइकोलॉजिकली उसे ग़ुलाम नहीं बना सका। तो ये है थर्ड एंड लास्ट थीम। तो यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा आज का ये लेक्चर। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।